नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत करता हूं मेरे न्यू वीडियो में। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप शेयर मार्केट में अगर आप चाहते हैं कि आप शेयर खरीदें और उसको बेचें, और लेकिन आपको इसके बारे में पता ही नहीं है कि कैसे आप शेयर खरीद सकते हैं, कैसे बेच सकते हैं, तो गाइज इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आप कोई भी शेयर को खरीद सकते हैं और कैसे आप कोई भी शेयर को बेच सकते हैं। तो गाइज अगर आपको जानना है कि ये कैसे आप कर सकते हैं तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। एंड गाइज यहाँ पे जो है मैं आपको groww एप्लीकेशन यूज करके दिखाने वाला हूँ। आप कोई सा भी एप्लीकेशन में ये चीज कर सकते हैं सेम प्रोसेस को यूज करके। तो गाइज वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। एंड आपसे सबसे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं, तो सबसे पहले दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा एंड चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कर लीजिएगा। अब चलिए आपको बताता हूँ डिटेल में कि कैसे आप कोई भी स्टॉक या फिर शेयर को बाय एंड सेल कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे स्टॉक, अगर यहाँ मैं शेयर बोल रहा हूँ या फिर स्टॉक बोल रहा हूँ तो दोनों एक ही चीज होता है। अब मान लेते गाइज यहाँ पे आपको कोई शेयर खरीदना है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे आपको शेयर्स मिल रहे हैं कुछ इस तरह से, और आपको मतलब ये कौन सा शेयर खरीदना है आपको वो तो आपको ही डिसाइड करना पड़ेगा। मैं गाइज सिर्फ आपको प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आप उस शेयर को खरीद सकते हैं या फिर बेच सकते हैं, यानी कि बाय एंड सेल कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे जो है आपको इस तरह से शेयर्स मिलते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको, जैसे कि मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था कि कोई भी शेयर को अगर आपका उसका प्राइस जानना है तो वो कैसे जान सकते हैं, तो ऊपर आपको सर्च बटन जो मिलता है इस पे क्लिक करके आप उस शेयर को सर्च कर सकते हैं जो शेयर आपको खरीदना है। एग्जाम्पल के लिए गाइस यहाँ पे मैं एक शेयर दिखाता हूँ, सर्च करके देख सकते हैं ये यहाँ पे आ चुका है। तो इसी तरह से जो भी शेयर आपको खरीदना होगा या फिर बेचना होगा, बेचना होगा तो वो तो आपके वहीं पे ऐड होगा, अगर आपको खरीदना है तो उस तरह से सर्च करके आप निकाल सकते हैं। अब गाइज मान लीजिए मुझे एक ये शेयर खरीदना है, मैं आपको सिर्फ दिखाने के लिए गाइज ये जो है यूज कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं कोई जो है आपको रिकमेंड वगैरह नहीं कर रहा हूँ कि ये मैं खरीद रहा हूँ या कुछ कर रहा हूँ, सिर्फ आपको प्रोसेस दिखाने के लिए मैंने इस शेयर को सेलेक्ट किया हुआ है। अब गाइज यहाँ पे मैंने शेयर को सिलेक्ट किया, अब आपको यहाँ पे जो है खरीदना पड़ेगा। मतलब सबसे पहले अगर आप चाहते कि मैं इसको खरीदूं तो गाइज यहाँ पे आप खरीद सकते हैं। सबसे पहले यहाँ जो है नीचे आपको देखेंगे तो दो बटन दिख रहा है, बाय का एंड सेल का। एंड गाइज एक और चीज बताना चाहता हूँ, यहाँ पे अगर आप डायरेक्टली आपके पास पहले से कोई शेयर पड़ा हुआ है और उसको आप बेचना चाहते हैं तो वो मैं आपको इसके बाद का जो है प्रोसेस बताऊंगा। फिलहाल मैं शेयर आपको सबसे पहले यहाँ पे बाय का बता देता हूँ। तो सबसे पहले गाइज यहाँ पे आपको बाय पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं, आपको बहुत ही ध्यान से समझना पड़ेगा क्योंकि तो गाइज यहाँ पे बहुत सारे जो ऑप्शंस होते हैं, अगर आप कोई गलत ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे तो मतलब हो सकता है कि आप कोई अलग डायरेक्शन में चल जाए। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे जो सबसे पहला चीज़ जानने का जरूरी चीज़ है वो है दोस्तों, ऊपर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे दो ऑप्शंस मिल रहा है। पहला है यहाँ पे डिलीवरी एंड दूसरा है इंट्राडे। तो गाइज ये क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे गाइज जो डिलीवरी होता है इसमें, इसको अगर आप सेलेक्ट कर रहे हैं तो आप लॉन्ग टर्म के लिए, मतलब गाइज आप एक दिन से ज़्यादा दिनों तक कोई भी शेयर को होल्ड कर सकते हैं। लेकिन गलती से अगर आप इंट्राडे को सिलेक्ट कर लेते हैं तो इससे क्या होगा, आपने जो शेयर खरीदा हुआ है आज उसको आपको आज ही बेचना पड़ेगा। तो इसीलिए मैंने आपको बोला कि यहाँ पे जो ऑप्शन है इसको बिल्कुल ध्यान से आपको देखना और समझना पड़ेगा। तो गाइज यहाँ पे मैं आपको जो है लॉन्ग टर्म के लिए बता रहा हूँ कि आप जो है लॉन्ग टर्म के लिए शेयर को कैसे खरीद के होल्ड कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ पे जो है डिलीवरी सेलेक्ट करूंगा और ये बाय डिफॉल्ट भी डिलीवरी यहाँ पे सेलेक्ट ही रहता है। तो गाइज यहाँ पे मैंने डिलीवरी सेलेक्ट कर लिया। तो अगर आप यहाँ नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको क्वांटिटी मिल रहा है कि कितना क्वांटिटी आपको खरीदना है। तो जितना भी क्वांटिटी खरीदना है उसको यहाँ पे एंटर कर देना गाइज, जो आपको बॉक्स दिख रहा है। एंड उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है यहाँ पे प्राइस एंड मार्केट। तो ये क्या होता है, तो गाइज अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको जो है दो ऑप्शंस मिलेगा, एक यहाँ पे मार्केट प्राइस एंड दूसरा आप लिमिट प्राइस। तो गाइज ये अभी यूज करने का नहीं है, जो बाय डिफॉल्ट सिलेक्ट है मार्केट प्राइस, तो इसी को यहाँ पे आपको रहने देना है। तो गाइज यहाँ पे इतना कुछ आपको मतलब जानने के बाद अब आ जाता है कि आप यहाँ पे खरीद कैसे कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बोला कि कितना क्वांटिटी आपको खरीदना है उस नंबर को यहाँ पे डालना। जैसे कि अगर आपको एक खरीदना है तो मैंने एक डाल दिया, अगर आपको पांच खरीदना है तो आप पांच डाल सकते हैं। एंड साथ ही साथ नीचे अगर आप देखेंगे तो इसका आपको यहाँ पे प्राइस भी दिख रहा है। मैं पांच शेयर को यहाँ डाला और पांच शेयर का दोस्तों जो प्राइस है वो यहाँ पे सेवेंटी थ्री रुपीज है। जी हाँ, और लेकिन गाइज मैं यहाँ पे आपको सिर्फ एक शेयर खरीद के दिखाऊंगा। तो मैंने एक डाल दिया और इसका जो अभी मार्केट प्राइस है वो है चौदह रुपया पंद्रह पैसा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। बट मुझे यहाँ पे जो लगेगा प्राइस वो लगेगा पंद्रह रुपया लगभग। गाइज यहाँ पे जीरो पॉइंट एटी फाइव पैसे जो चार्ज लगते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक क्वांटिटी ऐड कर दिया। अब इसको खरीदने के लिए आपको सबसे पहले सिंपल है बाय पे आपको क्लिक करना है। अब गाइस जैसे ही आप बाय पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ चुका है बाय ऑर्डर सक्सेसफुली। जी हाँ, और गाइज यहाँ पे ग्रीन टिक लग चुका है, यानी कि हमारा जो ऑर्डर है वो सक्सेसफुली यहाँ पे बाय हो चुका है। और नीचे आपको यहाँ पे डन का बटन मिलता है, इस पे क्लिक करके आप डन कर सकते हैं। अगर आपको डिटेल्स देखना तो ऑर्डर डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे गाइज आपको दिखेगा कि आपने जो खरीदा है वो उसका मतलब प्रोसेस में है या फिर सक्सेसफुल हो चुका है। तो अभी जो मार्केट है वो लाइव मार्केट चल रही है गाइज, और मैंने लाइव मार्केट में इसको खरीदा तो इसके वजह से यहाँ पे इंस्टेंटली देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे सक्सेसफुली का जो है बटन दिख रहा है। एंड नीचे देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हो चुका ऑर्डर एग्जीक्यूटेड, यानी कि गाइज अब मेरा जो ऑर्डर है वो यहाँ पे कंप्लीटली हो जो है सक्सेसफुली मैं बाय कर चुका हूँ। तो यहाँ पे गाइज ये जो है मैंने चौदह रुपया बीस पैसे पे बाय कर लिया है। अब अगर आप यहाँ पे इसके जो है नाम पे क्लिक करके देखेंगे तो यहाँ पे जो आपको दिख रहा है चार्ट गाइज, अगर यहाँ पे इसका प्राइस ऊपर जाता है तो आपको यहाँ पे प्रॉफिट होगा और अगर नीचे जाता है तो लॉस होगा, जो कि होता है, मतलब सिंपल सा चीज है। अब गाइज मैंने आपको बता दिया कि कैसे आप यहाँ से खरीद सकते हैं और खरीदा हुआ जो चीज है वो आप ऊपर प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे ऑल ऑर्डर्स पे क्लिक करेंगे तो ऊपर में ही आपको दिख जाएगा जो आपने खरीदा होगा। तो मैंने पहले भी खरीद कर रखा, उसको मैंने ब्लर कर दिया है। जो अभी अभी मैंने खरीदा, अगर ये दिखाऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है मैंने खरीदा हुआ था। अब गाइज ये तो हो गया कि आप इस तरह से खरीद सकते हैं। अब अगर आपको इस शेयर को जो है बेचना है, इस स्टॉक को बेचना है, तो वो कैसे कर सकते हैं, तो चलिए आपको दिखाता हूँ कि वो कैसे कर सकते हैं। तो फिर से गाइज आपको इसके लिए जो है यहाँ पे आ जाना है, जहां से आपने परचेज किया होगा, तो मैं वहीं पे आ चुका हूँ। और अगर आप अभी देख रहे हैं तो यहाँ पे गाइज जो मैंने इसको खरीदा था वो चौदह रुपया बीस पैसा पे खरीदा था, बट अभी जो यहाँ पे इसका प्राइस है वो चौदह रुपया दस पैसा है, पंद्रह पैसा है। मतलब मुझे यहाँ पे देख सकते हैं पॉइंट फाइव पॉइंट टेन यहाँ पे माइनस हो रहा है, यानी कि लॉस हो रहा है, दस पैसा पांच पैसा करके अभी लॉस दिखाई दे रहा है। तो गाइज इस तरह से जो है यहाँ पे आप ट्रैक कर सकते हैं कि आपने जो शेयर खरीदा है वो प्रॉफिट में आप हैं या फिर लॉस में है, वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको ट्रैक कर सकते हैं। जो कि फिलहाल में मैं पांच पैसे अभी लॉस में हूँ और मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए इस स्टॉक को खरीद लिया था। अब गाइज आपको इसको बेचना है तो आप कैसे बेच सकते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले जो मैंने आपको बताया कि आपको इसके लिए सेल यहाँ पे जो बटन दिखता है इस पे क्लिक करना है, तो मैं इस पे क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पे देख सकते हैं गाइज आपके पास जितना भी शेयर होगा वो शेयर आपको यहाँ पे दिख जाएगा। देख सकते हैं मेरे पास सिर्फ एक शेयर है, तो मेरा यहाँ जो अवेलेबल शेयर्स में सिर्फ एक शेयर दिख रहा है, जो कि मैंने अभी आपके सामने परचेज किया, मतलब बाय किया। अब आपको इसको बेचना है, तो गाइज बेचने के टाइम पे भी आपको यहाँ पे डिलीवरी सिलेक्ट करके रखना है। जी हाँ, यहाँ पे देख सकते हैं डिलीवरी है, तो इसको सिलेक्ट करके रखना है। अब आपको यहाँ पे जितना भी क्वांटिटी बेचना है सिंपल सा उस क्वांटिटी को डालना है। जैसे कि मैंने सिर्फ एक क्वांटिटी खरीदा था आपको दिखाने के लिए, तो मैं एक ही क्वांटिटी बेच भी सकता हूँ। मैं सिंपल से एक डालूंगा। मान लीजिए अगर आपके पास पचास क्वांटिटी है, साठ क्वांटिटी, मतलब एक से ज्यादा क्वांटिटी है, तो गाइज आपको जितना भी बेचना होगा उतना ही आप यहाँ पे एंटर करेंगे तो उतना ही वो बिकेगा, और बाकी का जो बचा हुआ रहेगा वो ऑटो आपका वहां पे रहेगा ही ऑर्डर में। तो यहाँ पे मेरे पास एक था तो मैंने एक डाल दिया। अब यहाँ पे नीचे जो सेल का बटन दिखता है तो सिंपल सा आपको सेल के बटन पे क्लिक करना है। एंड गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं सिंपल सा फिर वही आपको जो है स्टेटस दिखा हुआ आपको दिखेगा, सेल ऑर्डर सक्सेसफुली। एंड यहाँ पे दोस्तों जो है आपको ग्रीन टिक लिखा हुआ दिख रहा है, मतलब कि हमारा जो ऑर्डर है वो सेल में लग चुका है, मतलब सेल हो भी चुका है, क्योंकि मैं लाइव मार्केट में आपको सारा कुछ करके दिखा रहा हूँ। और गाइज एक चीज और ध्यान रखिएगा, अगर आप कोई भी शेयर को सेल या बाय करते हैं और वो आप वीकेंड में करते हैं या फिर सैटरडे या फिर संडे को, तो हो सकता है कि तो आपको जो है वहां पे कुछ टाइम लग सकता है उसको सक्सेसफुल होने में, क्योंकि गाइज आपने मार्केट जब क्लोज था उस टाइम पे परचेज किया या फिर सेल किया है, तो आपको वीक जो है वीक डेज का वेट करना पड़ेगा। तो इसीलिए मैं आपको लाइव मार्केट में दिखा रहा हूं ताकि यहाँ पे जल्दी से सक्सेसफुल भी हो जाए और जल्दी से यहाँ पे मैं बेचूं तो वो भी सक्सेसफुल हो जाए, जो कि हो चुका है। और फिर से आप ऑर्डर डिटेल्स पे जाके देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका जो ये है वो बिका कि नहीं बिका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों सेल डिलीवरी रेगुलर, यहाँ पे मैंने सेल किया है। मार्केट प्राइस गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे मार्केट में था, जो अभी प्राइस चल रहा है वो है चौदह रुपया दस पैसा में मैंने बेच दिया, जो कि थोड़ा सा मुझे यहाँ पे लॉस हुआ था जीरो पॉइंट फाइव पैसे के लगभग, तो मतलब सिर्फ पाँच पैसे के लगभग, जीरो पॉइंट फाइव पैसे से भी कम होता है। अब गाइज यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये भी सक्सेसफुल हो चुका है, देख सकते हैं, और यहाँ पे सारा कुछ कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे मैंने आपको लाइव तरीके से दिखाया कि कैसे आप कोई भी शेयर को खरीद सकते हैं एंड उसको बेच सकते हैं। अब एक इंपॉर्टेंट बात आपको बताता हूँ गाइज, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो है ऊपर कॉर्नर पे मैं क्लिक करता हूँ तो मेरा जो अभी यहाँ पे बैलेंस है वो बैलेंस यहाँ पे एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे है। मेरा पहले दो हज़ार था और अभी यहाँ पे एक रुपया कम है। तो ये क्यों कम है वो मैं आपको बताता हूँ। गाइस जो मैंने यहाँ पे शेयर को बेचा, मतलब जो सबसे पहले खरीदा और जो बेचा, उसको खरीदने और बेचने में कुछ चार्ज भी लगते हैं, तो वही चार्ज यहाँ पे मेरा माइनस हो चुका है। मतलब कि गाइज मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए यहाँ पे खरीदा और बेचा, और इसके लिए मुझे यहाँ पे लगभग चौदह पैसे का, मतलब लॉस क्या बोल सकते हो, चौदह पैसे का मुझे चार्ज लग गया। तो इस तरह से दोस्तों आप कोई भी शेयर को खरीद सकते हैं एंड इस तरह से बेच सकते हैं। एंड गाइज अगर आप मैं यहाँ पे अपने प्रोफाइल पे क्लिक करूं एंड प्रोफाइल पे क्लिक करके मैं यहाँ पे ऑल ऑर्डर्स पे क्लिक करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी मैंने जो खरीदा था वो आपको दिखेगा यहाँ पे, और जो मैं मैंने अभी बेचा वो आप यहाँ पे देख सकते हो ऊपर में। और इसके बगल में आप जो है बाय का यहाँ पे सेक्शन देख सकते हैं, यहाँ सेल का सेक्शन देख सकते हैं। मतलब कि मैंने अभी अभी बाय किया एंड अभी अभी सेल भी कर दिया। तो इस तरह से दोस्तों आप यहाँ पे ये चीज कर सकते हो। जैसे कि मैंने आपको बोला कि लॉन्ग टर्म के लिए आप परचेज कर रहे हैं, खरीद रहे हैं, तो आपको यहाँ पे डिलीवरी पे सिलेक्ट करना है। और अगर आप सिर्फ एक दिन के कल लिए यहाँ पे परचेज कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे इंट्राडे में सिलेक्ट करना है। बट गाइज ये इंट्राडे जो वर्ड है इसके पीछे भी बहुत ही ज़्यादा आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस और बहुत ज़्यादा जानकारी लेना पड़ेगा। तो उसका भी मैं आप वीडियो नेक्स्ट वीडियो बना के बताऊंगा कि इंट्राडे एंड डिलीवरी में क्या जो है अंतर होता है या फिर उससे आप क्या कर सकते हैं। तो उस वीडियो का भी आप वेट कीजिएगा। फिलहाल इस तरह से आप कोई भी शेयर को बाय एंड सेल कर सकते हैं। एंड जैसे कि मैंने आपको बोला कि यहाँ पे गाइज आपको जो है ये मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए ये जो शेयर यूज किया, आपके हिसाब से आप अपना रिसर्च करें, आपको जो लगता है खरीदे, तो आपको सिंपल से यहाँ पे सर्च करके उस शेयर को ला सकते हैं एंड वहां से आप इसी प्रोसेस को यूज करके उस शेयर को खरीद सकते हैं एंड उसको बेच सकते हैं। तो गाइज I hope कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा कि कैसे आप शेयर मार्केट में कोई भी शेयर को खरीद सकते हैं और या फिर उसको बेच सकते हैं। और ये मैं आपको groww एप्लीकेशन से प्रोसेस दिखा रहा था, आप इसी प्रोसेस को यूज करके बाय कर सकते हैं या फिर सेल कर सकते हैं। तो गाइज I hope कि आपको बहुत ही हेल्पफुल साबित हुई कोई वीडियो। तो सबसे पहले तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। एंड अगर आपने अभी तक जो है इसमें आप अकाउंट कैसे बना सकते हैं या फिर इसको आप यूज कैसे कर सकते हैं वो वीडियोज नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल पर जाके उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो गाइज जरूर से वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।